रोमियो अध्याई पांच का परीचे न्याई करण का सिध्धान्त सच नहीं है पॉलुस इस अध्याई में विश्वास के द्वारा गोशना करता है कि केवल वे ही जो परमेश्वर की धार्मिक्ता में विश्वास करते हैं परमेश्वर के साथ मिल रखने है इसका कारण यह है कि पिता परमेश्वर ने हमारे लिए मसी को बबतिस्मा दिया और यहां तक की कुरूस पर उसका लहु बहाया हाला कि हम अक्सर देखते हैं कि अधिकांस मसीह आज परमेश्वर के साथ सांती प्राप्त करने में असमर्थ है क्योंकि उन्हें परमेश्वर की धार्मिक्ता का जरा भी ज्यान नहीं है यहां उन लोगों की सच्चाई है जो आज के मसीह धर्मों को मानते है इसलिए न्याई करण का सिधान परमेश्वर के सामने ठीक नहीं है न्याई करण के सिधान में विश्वास करने की तुलना में परमेश्वर की धार्मिक्ता में विश्वास करके उसे प्राप्त करना अधिक उचित है पिता परमेश्वर ने यहां नहीं कहा कि वहां येश्यों में विश्वास्यों को अपने लोग कहेंगे बले उनके रिदयों में पाप था परमेश्वर पापयों को अपनी संतान के रूप में स्विकार नहीं करता परमेश्वर ऐसा व्यक्ति नहीं है वहां उद्धार करता है जो अपने रिदय में पाप करने वाले व्यक्ति को कभी भी अपने लोगों में से एक नहीं मानता है हम जिस परमेश्वर में विश्वास करते हैं वहां सर्वशक्ति मान है कि सर्वसक्तिमार और सर्वग्यानी परमेश्वर किसी के जूठे विश्वास के बारे में ठीक से नहीं जान पाएंगे तब हमें यहां जानना और विश्वास करना चाहिए कि वह एक मसीही पापी को जो एक जूठा विश्वास करता है उसे अपने लोगों में से एक के रूप में नहीं मानता है परमेश्वर के सामने सभी को सच्चा होना चाहिए नयाई करन का सिध्धान्त जिसे लोग गलत रूप से जानते और विश्वास करते हैं कुछ ऐसा है जो परमेश्वर का उपहास करता है इसलिए हमें परमेश्वर की धार्मिक्ता के बारे में सच्चाई को सही ढंक से समझने के बाद येशु पर अपने उध्धार करता के रूप में विश्वास करना चाहिए पिता परमेश्वर यहन नहीं कहते कि किसी के पास पाप होना ठीक है बलही कोई येशु में विश्वास करता हो या नहीं वह एक ऐसा व्यक्ति है जो निस्चित रूप से एक पापी को उसके पाप के लिए नियाई करता है इसलिए पाप की अपनी समस्याओं को हल करने के लिए आपको परमेश्वर की धार्मिक्ता को जानने और उस पर विश्वास करके आगे बढ़ने की आवाशकता है परमेश्वर येश्वर के बप्तिस्मा और कुरूस पर उसके लहू में हमारे विश्वास को देखेगा और हमारे पापो को माफ करेगा क्योंकि हम परमेश्वर की धार्मिक्ता में विश्वास करते हैं परमेश्वर हमें अपने लोग कहते हैं, हमें गले लगाते हैं और यहां तक की हमें आश्रिज भी देते हैं पिता परमेश्वर स्विकार करते हैं कि उनकी धार्मिक्ता में हमारा विश्वास सही है परमेश्वर पृत्वी के नयादिस नहीं है परमेश्वर की धार्विक्ता में विश्वास करने वाला विश्वास अबराहम के विश्वास पर आधारित है जो विश्वद रूप से परमेश्वर के वचनों में विश्वास करता था अधिकांस मसेही न्याय करण के सिधान के बारे में गलत समझते हैं और इस प्रकार हमें इस बिंदू पर इसे सपश्ट रुप से समझने की आवशक्ता है आप निश्टित रुप से जानते हैं कि इस दुनिया में किसी भी अदालत में पूरी तरह से सही न्याय जैसी कोई चीज नहीं होती आपको यहाँ ध्यान रखने की जरूरत है कि इस दुनिया का एक न्याय अधिस अपने फैसलों में हवेसा गलतिया कर सकता है इसका कारण यहाँ है कि सभी मानविय न्याय अधिस अपर्याप्त है और यहाँ तक की परमेश्र की धार्मिक्ता से भी अज़ान है जो अच्छे और बुरे की पूरुन कसूटी है अधिकांस मसीही परमेश्र की धार्मिक्ता को गलत समझने के लिए उपयूक्त है जो हमें हमारे विश्वासों के अनुसार धर्मी का न्याय करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि उनका न्याय उसी तर्क का उप्योग करता है जिसे एक न्याय अदिस द्वारा एक पापी को सजा दी जाती है म्याई करण का सिध्धान्थ गलत म्याई का सिध्धात है ऐसा इसलिए है क्योंकि यह सिध्धान्थ मानों विचार के आधार पर बनाया गया था लोग गलत निर्णाई लेने में अच्छे हैं क्योंकि वे सरवसक्तिमान नहीं है इसलिए वे परमेश्वर में जुठा विश्वास करते हैं जिन्होंने वास्तों में उन्हें धर्मी बनाया है उनके विचार धर्मी ठहराने के सिद्धान पर आधारित है इससे उन्हें यहां विश्वास हो जाता है कि परमेश्वर कहते हैं मैं तुम्हें पाप रहित मानता हूँ क्योंकि तुम किसी तरह मुझ पर विश्वास करते हो हाला कि परमेश्वर ऐसा कुछ कभी नहीं कर सकते लोग अक्सर मानते हैं कि भलही उनके पास पाप है फिर भी परमेश्वर उन्हें अपने लोगों के रूप में स्विकार करता है क्योंकि वे किसी तरह येश्यू में विश्वास करते हैं यह उनके अपने विश्वासों के आधार पर अपने विश्वास के घरों का कुनन निर्मान करना चाहिए पवित्र और सर्वसक्तिमान परमेश्वर उस व्यक्ति का नियाई पाप रहित के रूप में कैसे कर सकता है जिनके रिदे में पाप है क्या पर्मेश्वर नेड़ने करता है, कि जिनके रिदे में पाप है वे पाप रहीत है यह सोचना और विश्वास करना ही ऐसा कुछ सच हो सकता है किसी के अपने मानव्य विचार से जयादा कुछ नहीं है परमेश्वर सत्या का परमेश्वर है और कभी भी गलत नेड़ाई नहीं लेते हैं परमेश्वर जो स्वयम सत्या है मनुष्य की तरह अपने नेड़ायों में गलतिया कैसे कर सकता है ऐसा कभी नहीं हो सकता परमेश्वर धर्मी परमेश्वर है जो अपनी धार्मिक्ता के आधार पर उसकी धार्मिक्ता में विश्वास करने वालों को पाप रहित के रूप में न्याई करता है क्या आप परमेश्वर की धार्मिक्ता के बारे में जानते हैं? क्या आप उसकी धार्मिक्ता को जानते हैं और उसमें विश्वास करते हैं यह धार्मिक्ता पानी और आत्मा के सुसमाचार के वच्चरों में पूरी तरफ पाई जा सकती है रोमियों में वर्णिक परमेश्वर की धार्मिक्ता को समझने के लिए आपको पानी और आत्मा के सुसमचार को समझना और उसमें विश्वास करना चाहिए ऐसा किये बिना आप कभी भी परमेश्वर की धार्मिक्ता को नहीं समझ सकते हैं इस अच्चाई को सभी को समझना चाहिए. जो परमेश्वर की धार्मिक्ता को समझता है, वहाँ उस सत्य को सही डन से समझता है, जिसने उसे धर्मी बनाया है. हम सभी को परमेश्वर की धार्मिक्ता पर विश्वास करना चाहिए, जो बाइबल में प्रगट हुई है. अन्य अलाकि अब आपको परमेश्वर की धार्मिक्ता में विश्वास करके सच्चे विश्वास के और लोटना चाहिए। यहां जानकर कि क्लेश से धीरच और धीरच से खरा निकलना और खरे निकलने से आशा उत्पन होती है। तर्मी लोगों के पास किस तरह की आसा है? उनके पास वह आसा है जिसके द्वारा वे परमेश्वर के राज्य में प्रवेश्व कर सकते हैं और वहां रह सकते हैं। इस तरह का विश्वास कहां से आता है? यहां पिता परमेश्वर के प्रेम के द्वारा येश्व मसी की धार्मिक्ता में विश्वास करने से आता है. प्रभु कहते हैं कि हम अधर्मी थे. क्योंकि जब हम निर्बल ही थे तो मसी ठीक समय पर भक्ति हिनों के लिए मरा. रोमियो अध्याय पांच वचन छे. हमारे गर्ब धारन करने से पहले या जब हम अपनी माँ के गर्ब में थे या जब हम पैदा हुए थे लेकिन प्रभु को नहीं जानते थे. हमारे पास जीवन भर पाप करने और अंतमे नरत में जाने के अलावा और कोई रिकल्प नहीं थ जब हमारे पूर्वज आदम और हववा ने पाप किया था तो परमेश्व ने उद्धार करता भेजने के वादा किया था और खा था वह तेरे सिर को कुचल डालेगा और तू यानि कि सर्प उसकी एड़ी को नसेगा उद्पति अध्यायतीन वचन पंद्रा इस प्रतिग्या के अनुसार हमारे पाप करने से पहले ही येश्व मसे इस संसार में आए और हमारे सभी पापों को उठा लिया और हमें बचाया उसने दुनिया के पापो को लेने के लिए युहना बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा लिया और कुरूस पर अपना लहू बहा कर उन्हें मिटा दिया उसने बृत्यू से अपने पुनरुथान के द्वारा हमारे पापो को मिटा दिया प्रभु ने अपने वप्तिस्मा के द्वारा मनुष्य जाती के पापो और आपके और मेरे जैसे अधर्मियों के पापो को अपने उपर ले लिया और कुरूस पर मर कर विश्वास्यों को उनके सभी पापों से बचाया क्या हम धर्मी है? एक धर्मी व्यक्ति वह होता है जो परमेश्वर के प्रती भई में खड़ा होता है और स्वयम को पाप से दूर रखता है यहाँ परमेश्वर की सिद्ध धार्मिकता थी जिसने येश्वर को आपके और मेरे लिए अधर्मी लोगों के लिए बप्तिस्मा लेने की अनुमती थी और उन्हें क्रूस पर चड़ाया गया और फिर पुनर जीवित किया गया यहाँ परमेश्वर का प्रेम भी था जिसने हमें तब बचाया जब हम शक्ति हिन थे पुराने नियम में महायाजक के हाथों को रखने के द्वारा इस्राइलियों के वर्स के पापों को पापबली के उपर पारिक करने की तरह येश्व मस्य ने युहना बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा लेने के द्वारा न केवल मनुष्ट जाती के सभी पापों को अपने उपर ले लिया लेकिन वहां कुरूस भर भी चड़ा क्योंकि वहां नए नियम में जगत के पापों को ढो रहा था परमेश्व की धार्मिक्ता इस तथ्ये को संदर भी करती है कि येश्व मस्य ने बप्तिस्मा लेकर और अपना लहु भाकर पापियों के सभी पापों को धो दिया क्या आप और मैं धर्मी है क्या प्रबु हम पापियों को बचाने नहीं आया क्योंकि हम अधर्मी हैं हम अधर्मी हैं क्योंकि हम जन्म के दिन से लेकर मरते दम तक पाप करते रहे हैं हाला कि जब हम पापी थे तब भी योहन्ना द्वारा बप्तिस्मा लेने और कुरुस पर अपना लहू बहाने के द्वारा मसी ने हमारे लिए अपने प्रेम का प्रदर्शन किया येश्टु ने हमारा गंता भी बदल दिया है हमें यहाँ सोचना चाहिए कि जन्मक के दिन से ही मनुश्य के रूप में हम किस प्रकार के भाग्य का सामना करते हैं जिस दिन हम पैदा हुए थे उस दिन से हमारा भाग्य क्या था हमारा नर्क में जाना तै था फिर आपको और मेरे लिए नर्क में जाने के इस भाग्य से बचना कैसे संभव था हमारे भाग्य बदल गए क्योंकि हमने परमेश्वर की धार्मिक्ता में विश्वास किया जी सच्चाई जिसने हमारे भाग्य को बदल दिया वह है पानी और आत्मा का सुसमाचार हमारा भाग्य धन्य हो गया क्योंकि हमने येश्व मसी पर विश्वास किया जिसने परमेश्वर की धार्मिक्ता को परिप्रूना किया था आप निम्नगित के प्रसिद वच्चनों को जानते होंगे अद्भूत कुरुपा कितनी मीठी आवाज है उसने मेरे जैसे दुष्ट को बचाया मैं एक बार खो गया था लेकिन अब मिल गया हूँ अन्दा था लेकिन अब मैं देखने लगा हूँ परमेश्वर की धया और धार्मिक्ता वह सच्चाई है जो हमारे उद्धार की गवाही देती है जब कोई व्यक्ति परमेश्वर की धार्मिक्ता को जानता और विश्वास करता है तब वह व्यक्ति अपने रिदे के सारे पापों की माफी प्राप कर सकता है और स्वर्गिय शांती का आनन ले सकता है अब इस जगत में हर कोई जो अभी भी अपने रिदे में पाप रखता है भले फिर वो येश्व में विश्वास करते हो उन्हें परमेश्वर की धार्मिक्ता को जानने के लिए पानी और आत्मा के सुसमाचार की और लोटना चाहिए फस्तों में मसीही जो पानी और आत्मा के सुसमाचार को नहीं जानते हैं वे भी इस बात से अंजान है कि उनके पाप येश्व को सौप दिये गए हैं इसलिए वे परमेश्वर की धार्मिक्ता प्राप्त करने में असमर्थ है बले ही वे विश्वास करते हैं कि येश्वर इस जगत में आए और क्रूस पर मरकर उन्हें उनके पापों से बचाया फिर भी वे अपने उध्धार के बारे में सुनिश्चित नहीं है इस प्रकार वे केवल इस असपष्ट अनुमान से राहत महसूस करते हैं कि सायद परमेश्वर ने उन्हें जगत के निर्मान से पहले चुना है दूसरे सब्दों में वे केवल मसीही धर्म में दुनिया के एक और धर्म के रूप में विश्वास करते हैं वचन 11 कहता है केवल यही नहीं परन्तु हम अपने प्रभू येश्व मसी के द्वारा इसके द्वारा हमारा मेल हुआ परमेश्वर में आनन्दित होते हैं किसने हमारा यानि की पापियों का परमेश्व के साथ मेल कराया येश्व मस्थी ने हमें पिता के साथ मिला दिया कैसे स्वयम इस जगत में आये तियस वर्स की आयू में योहना बप्तिस्मा देने वाले के द्वारा बप्तिस्मा लिया कुरूस पर चड़ाया गया, फिर मृत्यू से पुनर रुत्थित हुआ, इस प्रकार उस कार्य को परिपूर्ण किया जिसने परमेश्वर की सब धार्मिक्ता को पुरा किया है स्वर्गिय महायाजक के रूप में इस जगत में आने और मनुष्जाती के पापो को लेने के द्वारा, येश्वर की धार्मिक्ता में विश्वास करने वालों के लिए हमारा उध्धार करता बन गया सांसारिक महायाजक युहन ना बप्तिस्मा देने वाले से बप्तिस्मा लेकर कुरूस पर अपना लहू बहा कर और फिर मृत्यू से पुनरुत्तित होकर मसी हमारा उध्धार करता बना चुकि येश्व मसी ने पहले ही हमारे सभी पापों को समाप्त कर दिया है हम अपने विश्वासों के माध्यम से परमेश्वर की धार्मिक्ता प्राप्त करने में सक्सम बने है जो कोई यह मानता है कि येश्व ने हमें हमारे सभी पापों से पूरी तरह से बचाया है वहां परमेश्वर में आनन्दित होगा जिस किसी के मन में जरासा भी पाप है वहां परमेश्वर की संतान नहीं है आप भाईयो सायत पहले से ही जानते हैं कि इस संसार के लोग न्याई करण के सिध्धान्थ और पवित्रता के सिध्धान्थ को सत्यमानते हैं यदि परमेश्र सासन करता है तो क्या सही है कि यदि केवल हम कहते हैं कि हम येश्यू पर विश्वास करते हैं तो हम पाप रही थे, फिर चाहे भले ही हमारे रिदे में पाप हो? या क्या यह और भी सही है कि हमें परमेश्र के लोगों के रूप में संदर्वित किया जाना चाहिए, क्योंकि हम सिर्फ कुद को मसीही के रूप में पहचानते हैं? हम प्रभु की प्रात्ना में कहते हैं है हमारे पिता तुझो स्वर्ग में है आपका नाम पवित्र माना जाए इस वाक्यांस का अर्थ है कि जिनके रिदे में पाफ है वे संभव अतह परमेश्वर को हमारा पिता नहीं कह सकते क्या हमें अब भी नियाई करण के सिधान में विश्वास करना चाहिए क्या कोई व्यक्ति जो वर्तमान में पापी है क्या वहाँ प्रभु को अपना उद्धार करता कह सकता है वहाँ कुछ वर्सो के लिए प्रभु को पुकार सकता है लेकिन अंत में वहां प्रभु को छोड़ देगा क्योंकि वहां इमाददारी से एक मसीह होने में शर्म हैसुस करता है इसलिए आपको पता होना चाहिए कि न्याई करण का सिध्धान आपको परमेश्वर्ट की धार्मिक्ता से अलग कर देगा परमेश्वर्ट की धार्मिक्ता को जानने और उस पर विश्वास करने से ही कोई व्यक्ती परमेश्वर्ट के राज्ये में प्रवेश्वर्ट कर सकता है यद्यपी एक मनुष्य परमेश्वर्ट के द्वारा पाप जगत में आया आईए अब वचन 12 पढ़ते हैं इसलिए जैसा एक मनुष्य के द्वारा पाप जगत में आया और पाप के द्वारा मृत्यू आई और इसी रिदी से मृत्यू सब मनुष्य में फैल गई क्योंकि सब ने पाप किया किसके द्वारा पाप सब मनुष्य के रिदे में प्रवेश हुआ और कितने व्यक्ति के द्वारा पाप इस जगत में आया वजन कहता है एक मनुष्य के द्वारा पाप जगत में आया उसरे सब्दों में ऐसा कहा जाता है कि पाप एक मनुष्य आदम के कारण अस्तित्व में आया और हम सब उसके वन्सज है फिर किसके द्वारा संसार के पाप मिट गय यह कहा जा सकता है कि यह उसी तरह हुआ जिस तरह से पाप पहले दुनिया में आया था मनुष्य जाती के पाप अस्तित्व में आए क्योंकि एक व्यक्ति उस व्यवस्था में विश्वास नहीं करता था इसे परमेश्वर ने स्तापित किया था अब भी जो परमेश्वर के वचरों में विश्वास नहीं करता है वह पापी रहेगा और अंत में नरक में जाएगा इसलिए हमें निम्न लिखित बाते जानना चाहिए हम अपने पापों के कारण पापी नहीं है बलकि अपने पुरुवजों के कारण है जिन्होंने पाप किया था आपको पता होना चाहिए कि लोगों के पाप करने का कारण यह है कि वे कमजोर है और अपने दिलों में पाप है लोगों द्वारा किये गए पाप को अधर्म कहा जाता है उनके पाप करने का कारण यह है कि वे इस अंसार में पाप करने के लिए पैदा हुए है क्योंकि हर कोई अपर्याप्त है और इस दुनिया में पाप को लेकर पैदा हुआ है इसलिए वह पाप करता है हम मुल्रूप से पापी यानि की पाप के बिज बन गए क्योंकि हमें अपने पुरुव जोसे सभी पाप विरासत में मिले हैं हाला कि आपको पता होना चाहिए कि कोई भी व्यक्ति पर्मेश्वर की धार्मिता में विश्वास करके एक ही बार में पवित्र और धर्मी बन सकता है मनुश्य में सबसे पहले पाप कब अस्तित्व में आया व्यवस्ता के दी जाने तक पाप जगत में था परन्तु जहां व्यवस्ता नहीं वहाँ पाप गिना नहीं जाता क्या पर्मेश्वर की व्यवस्ता को जानने से पहले पाप था इससे पहले कि हम परमेश्वर की वियवस्था को जानते हम यहाँ नहीं समझते थे कि परमेश्वर के सामने एक पॉर्णा कार्य के रूप में क्या है पर्मेश्वर ने हमसे कहा, तू मुझे छोड़ दूसरों को इस्वर करके न मानना, तू अपने लिए कोई मुर्ति खोद करना बनाना, जो आकास में या पूत्वी पर या पूत्वी के जल्मे है, तू उनको दंडवत न करना, और न उनकी उपास न करना, तू अपने पर्मे हम वास्तों में अपने पापों के बारे में नहीं जानते थे, इसलिए व्यवस्ता के दी जाने तक पाप जगत में था, परन्तु जहां व्यवस्ता नहीं, वहां पाप गिना नहीं जाता, क्योंकि हम अन्य जातियों के पास व्यवस्ता नहीं थी, और इस प्रकार हम इसे न पाप किया। अधिकांस कोरियाई लोग एक चट्टान से प्रात्ना करते हैं और यहां सोचकर कि यह बुद्ध है फिर भी उन्हें अभी भी यह ऐसास नहीं है कि वे एक नकासीदार छवी की सिवा कर रहे हैं। वे नहीं जानते थे कि दूसरे देवताओं को प्रणाम करना प पाप पहले से मौझुद था। आदम को बनाने के लगबग 2500 साल बाद परमेश्व ने हमें व्यवस्था दी। यद्यभी परमेश्व ने इसराइलियों को मुसा के द्वारा लगबग 1450 इस्वी पूर में व्यवस्था दी थी। पाप पहले से ही एक मनुष्य आदम के द् से पहले ही सभी लोगों की रिदयों में अस्तित्व में आ गया था। येश्व अपने लोगों का उद्धार करता है। कि येश्व मसी ने अकिल ही दुनिया के सभी पापों को खत्म कर दिया। हाँ, यहाँ वचन 14 में कहा गया है कि मृत्यू ने उन लोगों पर शासन किया जिन्होंने आदम के अपराद की समानता में अनुसार पाप नहीं किया था या अपराद नहीं किया था। इसलिए आदम उसका एक प्रकार था जो आने वाला था। एक मनुश्य के द्वारा मनुश्य जाती पापी बन गई। इसी तरह येश्व मसी इस दुनिया में आये औ जिसने हमें आदम के वन्सजों को पाप से बचाया, किसी दूसरे के द्वारा उद्धार नहीं क्योंकि स्वर्ग की नीचे मनुष्यों में और कोई दूसरा नाम नहीं दिया गया, जिसके द्वारा हम उद्धार पा सके, प्रेरीत अधियाय चार वचन बारा, उसका नाम हमारा अनन्द उद्धार करता, हमें यहां समझना चाहिए, कि हम स्वतही एक मनुष्य आदम के द्वारा पापी बन गए, क्या आप जानते हैं, कि येशु मसीही वह उद्धार करता है, जिसने एक ही बार में संसार के पापों का नास कर दिया, क्या आप विश्वास करते है कि येशु मसीही वह उद्धार करता है, जिसने अपने बक्तिस्मा और क्रूस पर लहू बहाने के द्वारा, जगत के सभी पापों को एक ही बार में मीटा लाया, क्या विश्वास करते हैं, कि येशु इस संसार के पापों का नास करके सारी मनुष्य जाती का सच्चा उद् ले लिया, कुरस पर अपना लहू बहाने के द्वारा पापों का दंड सहा और परमेश्वर की सारी धार मिक्ता, जिसने हमारे सब पापों को मिटा दिया, परिपूर्ण किया, इस प्रकार वह हमारा संपूर्ण उद्धार करता बन गया, हमें येशु पर विश्वास करने क बाद म्याई करण के सिध्धान्त या पवित्री करण के सिध्धान्त पर विश्वास करके उद्धार प्राप्त नहीं हुआ, येशु ने हमें एक ही बार में अनन्त उद्धार दिया, येशु ने कहा कि केवल वेही परमेश्वर के राजिय में प्रवेश कर सकते हैं और उ उनके प्रयास और प्रयत्ना किसी ना किसी तरह से उधार के लिए कार्य करेंगे। और धर्मी बन सकता है बाइबल में एक मनुष्य येश्य मसे इस दुनिया में आया हमारे सभी पापो को लेने के लिए बक्तिस्मा लिया और कुरुस पर उन पापो के प्रायश्रिक के माध्यम से हमारे उद्धार को परिफून किया येश्यू ने हमें पापों की अनंत माफिदी है जो हमारे अपरादों की तरह नहीं है वचन पंद्रा कहता है पर जैसी अपराद की दसा है वैसी अनुग्रत के वरदान की नहीं क्योंकि जब एक मनुषर के अपराद से बहुत लोग मरे तो परमेश्वर का अनुग्रह और उसका जो दान एक मनुष्य के अर्थात येश्व मसी के अनुग्रह से हुआ बहुत से लोगों पर अवश्य ही अधिकाई से होगा जब येश्व ने बबतिस्मा लिया तब क्या आपके और मेरे पापों को येश्व पर पारिद किया गया था? हाँ, किया गया था येश्व जगत के पापों को लेकर कुरूस पर गए और हमारे स्थान पर उन पापों के लिए नयाय प्राप्त किया परमेश्वर का उद्धार एक मुप्त उपहार है और इसे अपराज से अलग कहा जाता है येश्व ने अपने 33 साल के जीवन में अपने बप्तिस्मा और कुरूस के लहू से हमें यानी जिन्होंने जीवन बर पाप किया उन्हें बचाया है एक बार में परिपूर्ण हुई पाप की माफी में विश्वास करके उद्धार प्राप्त करने के बाद भी हमारा सरीर पाप करना जारी रखता है क्योंकि यहां अब परियाप्त और नाजुक है यदियपी हमारा सरीर अभी भी पाप करना जारी रहता है फिर भी हम पाप की अनंत माफी प्राप कर सकते हैं यदि हम इस तख्य में विश्वास करे कि येशुने बब्तिस्मा लेने के द्वारा एक ही बार में हमारे सभी पापों को अपने उपर ले लिया और उसने अपना लहू बहाकर परमेश्वर की सब धार्मिक्ता को पुरा किया पाप की माफी के उद्धार का उपहार आदम के अपरात के समान नहीं है पाप की माफी का परमेश्वर का उपहार प्रती दिन नहीं दिया जाता है जैसे कि लोग दहिनिक पाप करते हैं पाप की माफी का सत्य कहता है कि प्रभू ने लदबग 2000 वर्स पहले बप्तिस्मा लेकर और अपना लहू बहा कर हमें एक ही बार में हमारे सभी पापों से बचा लिया है। कि हम हर दिन पाप करेंगे और इसलिए जब उन्होंने बप्तिस्मा लिया तो इस दुनिया के सभी पापों को एक ही बार में ले लिया। इसलिए पिता परमेश्वर ने पुत्र के बप्तिस्मा और कुरुषपर चड़ाया जाने के द्वारा अपनी सब धार्मिक्ता को पूरा किया। परमेश्वर की सारी धार्मिक्ता पूरी हो चुकी है क्योंकि येश्चों ने बप्तिसमा लिया, कुरुषपर लहु बहाया और फिर से जी उठा आजकल अधिकांस मसीही मानते हैं कि जब वे पश्चताप की प्रात्ना करते हैं तो उनके पाप दूर हो जाते हैं क्ये वास्तों में सच है? हरगीज नहीं जो व्यक्ति यह सोचता है कि वहां हत्या करने के बाद पश्चताप की प्रात्ना करके वहां अपने पापों का प्रायश्वित कर सकता है वहां गलत है यह सोचने का तरीका मानों विचार से ज्यादा कुछ नहीं है परमेश्वर की तरब से पापों को खत्मक करने के लिए हमेशा पाप की मजदूरी का फुक्तान करने की आवश्चता होती है ऐसा करने के लिए परमेश्वर ने अपने पुत्र येश्यो को युहना द्वारा बप्तिस्मा दिया और उन्होंने कुरूस पर लहू भाकर सभी पापों को मिटा दिया येशु के बब्तिस्मा और कुरूस पर के लहू में विश्वास करके मनुष्य जाती के पापों को धोया और मिटाया जा सकता है प्रशताप की प्रात्ना करने से नहीं इसलिए वाइबल कहती है पर जैसी अपरात की दसा है वैसी अनुग्र के वरदान की नहीं क्योंकि जब एक मनुष्य के अपरात से बहुत लोग मरे तो परमेश्वर का अनुग्र और उसका जो दान एक मनुष्य के अर्थात येश्व मसी के अनुग्र से हुआ, बहुत से लोगों पर अवस्च यही अधिकाई से हुआ जिस तरह रात बर नल के चलने पर पानी भर जाता है चाय हमने कितनी भी बाप किये हो उसका उधार हमें हमारे सभी पापों से बचाने के लिए पर्यापत रूप से पहता है येश्व ने बबतिस्मा लेकर जगत के सारे पापों को अपने उपर ले लिया साथ ही क्योंकि परमेश्व का उधार हमारे द्वारा किये गए अधर्मों से कहीं अधिक है हमारे बचाय जाने के बाद भी उसका उत्धार बहुत तायत में है क्या यह स्पस्ट है? एक मनुष्य येश्टु मसी के द्वारा वजन 16 और 17 कहते हैं जैसा एक मनुष्य के पाप करने का फल हुआ वैसा ही दान की दसा नहीं क्योंकि एक ही के कारण धन की आग्या का फैसला हुआ परंतु बहुत से अपरादों की कारण ऐसा वरदान उत्पन हुआ कि लोग धर्मी ठहरे क्योंकि जब एक मनुष्य के अपराद के कारण बृत्यू ने उस एक ही के द्वारा राज्य किया तो जो लोग अनुग्रह और धर्मरूपी वरदान बहुत तायच से पाते हैं वे एक मनुष्य के अर्थात येश्यो मसी के द्वारा अवस्य ही अनंत जीवन में राज्य करेंगे मौत ने एक आदमी के अपराद से सारी मानवता पर राज्य किया है यहां दरशाता है कि एक मनुष्य आदम के पाप ने सभी को पापी बना दिया और उस पाप के कारण सभी को परमेश्वर के शराप का सामना करना पड़ा जिसने भी पाप किया है उसे मरना और नरत में जाना था उसी तरह परमेश्वर की धार्मिक्ता जीवन में एक येश्यु मसी के कारण राज करती है जिन लोगों ने अनुग्र और धार्मिक्ता का प्रचुर उपहार प्राप्त किया है वे वो है जिने पानी और आत्मा के सुसमाचार में उनके विश्वासों के लिए उद्धार का उपहार दिया गया है वे परमेश्वर से बहुत अधिक अनुग्र प्राप्त करते हैं और जीवन में राज करते हैं वचनठारा कहता है इसलिए जैसा एक अपराच सब मनुष्यों के लिए दन की आगया का कारण हुआ वैसा ही एक धर्म का काम भी सब मनुष्यों के लिए जीवन के निमी धर्मी ठहराय जाने का कारण हुआ या हमें एक प्रश्ण पुछने और उसका उत्तर देने के आवश्च रखता है क्या यहाँ सोचना सही है कि एक व्यक्ति के पास से हम सभी पापों पापी हो गएं क्या आप अपने पापों के कारण पापी बन गए है या अपने पुर्वज आदम के परमेश्वर के विरुद अपरात के कारण यदि हम सब आदम के अपरात के कारण पापी हो गए हैं तो जो लोग येश्व मसीने हमें हमारे पापों से बचाने के लिए किये धर्मी कारिय में विश्वास करते हैं वे धर्मी बन जाते हैं यदि कोई परमेश्वर की धर्मिक्ता में विश्वास करता है तो क्या उसका पाप वास्तों में समाप्त हो जाता है? हाँ, वहाँ पाप रहित हो जाता है एक धर्म का काम भी सब मनुश्यों के लिए जीवन के निमित धर्मी ठहराए जाने का कारण हुआ परमेश्वर की धार्विक्ता का मुव्त उत्थार प्राप्त करने का मतलब यह नहीं है कि कि किसी को येशु में विश्वास करके किसी तरह से बचाये जाने के बाद पवित्रता तक पहुँचने के लिए हर दिन पशताप की प्रातना करनी होगी कभी नहीं जब प्रिवित पौलुस ने विश्वास से धर्मी ठहराए जाने के बारे में बात की तो इसका मतलब विश्वास से धर्मी ठहरना के तथा कथित मसीही सिध्धान से भी नहीं है अधिकांस मसीयों के रिदे में पाप है क्योंकि वे केवल कुरूस पर येश्यू के लहू में विश्वास करते हैं इसलिए वे अपने रिदे में पापों को छिपाने के लिए नियाई करण के सिध्धान को स्विकार और समर्थन करते हैं जबकि खुद को यह कहते हुए दिलासा देते हैं बले हमारे रिद्व में पाप है फिर भी वह हमें पाप रहीत मानता है हाला कि यहां सिध्धान्त वेतुका और शापित हो जाएगा फचन उनिस कहता है क्योंकि जैसा एक मनुष्य के आग्या न मानने से बहुत लोग पापी ठहरे वेसे ही एक मनुष्य के आग्या मानने से बहुत लोग धर्मी ठहरे यहां एक ऐसा व्यक्ति प्रगट होता है जिसने अवग्या की और दूसरा जिसने आग्या का पालन किया एक था आदम और दूसरा था मनुष्य जाती का उधार करता येश्यो मसी आदम की आग्याना माने से सभी मनुष्य जाती को पापी बना दिया और इसलिए येश्व ने हमें हमारे पापों से बचानी के लिए युहनना से बब्तिस्मा लेकर जगत के पापों के लिए कुरूश पर मर कर और पुनरुथित होकर अपने पीता की इच्छा का पालन करते हुए learnt लोगों को परमेश्वर के सार्थ मिलाया परमेश्वर पिता ने अपनी धार्मिक्ता के द्वारा येश्व में सभी विश्वासियों को पूर्ण रूप से धर्मी बनाया वचनबिस कहता है व्यवस्ता बीच में आ गई कि अपराद बहुत हो परन्तु जहां पाप बहुत हुआ वहाँ अनुग्रण उससे भी कहीं अधिक हुआ ऐसा कहा जाता है कि व्यवस्ता ने हमारे अधर्मों को बढ़ाने के लिए प्रविश्च किया आदम के वनसज के रूप में लोग मुल रूप से पाप के साथ पैदा हुए है फिर भी वे पाप करते हुए भी पाप के बारे में नहीं जानते हैं व्यवस्ता के बिना कोई पाप को पाप के रूप में मैसूस नहीं करता है और केवल परमेश्वर की व्यवस्ता के द्वारा ही व्यक्ति अपने पाप को देख पाता है हलाकि जब हमें व्यवस्था का पता चला तो हमें अपने पापों का अधीक-अधीक एहसास होने लगा भले ही लोग मुल रुप से पापों से भरे हुए थे फिर भी वे अपनी पापों के बारे में तब तक नहीं जानते थे जब तक कि उन्हें व्यवस्था प्राप्त करने के बाद धीरे धीरे अपने पाप पूर्ण कार्यों का एहसास नहीं हुआ इसलिए बाइबल कहती है व्यवस्था बीच में आ गई कि अपराद बहुत हो परन्तु जहां पाप बहुत हुआ वहाँ अनुग्र उससे भी कहीं अधिक हुआ इसका अर्थ यह है कि परमेश्वर की व्यवस्था के माद्यम से व्यक्ति अपने पापों को मैसूस करता है और उसकी धार्मिक्ता में विश्वास उसकी संतान बन जाता है मनुश्य जाती केवल तभी परमेश्वर के अनुब्र को सच्चे सुसमाचार के माद्यम से मैसूस कर सकती है जिसमें परमेश्वर की धार्मिक्ता सामिल है जब व्यवस्था के माद्यम से अपनी कम्यों और परिर्पुनता से अवगत हो जाता है जो लोग व्यवस्था के सामने अपने पापों से अच्छी तरह वाकिफ है विस्विकार करते हैं कि उनका अंत नरत में होगा और इसलिए अधिक कुर्टेग्नता के साथ येशु पर विश्वास करते हैं जिन्होंने उन्हें अपने बप्तिस्मा और कुरुस पर मृत्यू के माध्यम से बचाया है जितना अधिखम व्यवस्ता के माध्यम से अपनी पाप पूर्णता का एसास करते हैं, उतना ही अधिखम परमेश्वर की धार्मिक्ता द्वारा इस तरह के महान उध्धार की स्थापना के लिए अभारी होते हैं वचन 21 कहता है कि जैसा पाप ने मृत्यू फैलाते हुए राज्य किया, वैसा ही हमारे प्रभु येश्व के द्वारा अनुग्रवी अनन्त जिवन के लिए धर्मी ठैराते हुए राज्य करें बाइबल में कहा गया है कि पाप ने मृत्य फैलाते हुए राज्य किया हाला कि परमेश्वर का अनुगर जिसमें येश्व का पानी और लहू सामिल है वहाँ उसकी धार्मिक्ता का है क्योंकि उसकी धार्मिक्ता ने हमें हमारे सभी पापों से पूरी तरह से बचा लिया है हम पर्मेश्वर की संतान बन गए है पवित्रता का सिध्धान्त और न्याई करण का सिध्धान्त निरर्थक परिकलपनाय है जो मानविय तर्ग से बनी है और उन लोगों द्वारा बनाई गई है जो पर्मेश्वर के वचनों की उपेक्सा करते हैं यह कहना बहुत ज़्यादा नहीं है कि ऐसे सिध्धान्त दार्शनिक धर्मसास्त्रियों के परिश कारिक से कुछ ज़्यादा नहीं है जिन्हें कभी सुलजाया नहीं जा सकता पर्मेश्वर के सत्य स्पस्ट और ठोस है हम इस पत्या पर विश्वास करके जगत के पापों से बच गए है कि येशु जो मनिश्य सरेर की समानता में पर्मेश्वर है उसने हमें हमारे सभी पापों से बचाया है जो उस पर विश्वास करते हैं ये बच जाते हैं क्या आप इस पर विश्वास करते हैं? हाँ यदि आप पर्मेश्वर की धार्मित में विश्वास करते हैं तो आप बच गए हैं आप निश्चित रूप से अपने सभी पापों से मुक्ति और उध्धार प्राप करते हैं यदि आप इस बात पर जोर देते हैं कि अंतहिन पश्रताप की प्रातना करना और पवित्रता तक पहुँचने के लिए एक निर्दोस जीवन जीना आपको बचा सकता है तो आप जिद कर रहे हैं कि आप येश्चु के बिना बच सकते हैं येश्चु ही उध्धार का एक मात्र प्रविशद्वार है जिससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि पवित्रता का सिध्धांद सच्चाय की परवा किये बिना अपने स्वयम के कर्वों और प्रयास उसे बचाया जाने में शक्सम होने के बारे में सिखाता है व्यवस्थाका 0.1 प्रतिसत भी पालन करने में असमर्थ होना 100 प्रतिसत पालन करने में असमर्थ होने के समान है परमेश्वर हमें बताता है कि हम उसके 0.0 एक प्रतिसत व्यवस्था का भी पालन करने में आसमर्थ है जो लोग सोचते हैं कि वे लगबग 5 प्रतिसत व्यवस्था का पालन कर रहे हैं और समय के साथ इसे 10 प्रतिसत तक बढ़ाने की योजना बना रहे हैं वे अपनिक समताओं से पूरी तरह से अंजान है और परमेश्वर की धार्मिक्ता के खिलाप खड़े हैं अपनी स्वयम की धारणा और तर्क से परमेश्वर की धार्मिक्ता को समझने की कोशिश न करे उसकी धार्मिक्ता ने हमें हमारे पापों से बचाया है और यहां हमारी प्रतिक्सा करता है कि हम उस पर विश्वास करें ताकि हम उसकी संतान बन सके परमेश्वर सर्वसक्तिमार और दयालू है इसलिए उसने हमें अपनी धार्मिक्ता से एक ही बार में बचाया है झाल झाल